नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Devbhoomi education Uttarakhand में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम एक न्यू वैकेंसी के बारे में बात करेंगे जो gramin dak sewak के संबंध में है। Government of India ministry of communication department of post के थ्रू ये 27/1/2023 को नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है, जिसमें आप देख सकते हैं online applications are invited for the eligible applicants for engagement as Gramin Dak Sevak, branch post master, assistant branch post master. Application are to be submitted online at W W dot India post G D online dot G O V dot in. तो फ्रेंड्स, जो एप्लीकेशन मांगे गए हैं ये वेबसाइट यहाँ पे दी गई है, W W dot India post G D dot online पर जाके आप अपने फॉर्म फिल कर सकते हैं। सेकेंड है यहाँ पे engagement schedule is as under. Registration application submission start date जो है, जो आपका रजिस्ट्रेशन की स्टार्टिंग डेट है वो 27 जनवरी से 16 फरवरी 2023 को रहेगी और जो करेक्शन विंडो ओपन रहेगी वो 27 फरवरी से 19 फरवरी 2023 तक रहेगी। नेक्स्ट है emoluments. Emoluments in the form of time related to continuity allowance TRCA plus DNS allowance thereon are paid to GDS applicable TRCA to different category are as under. जो बीपीएम के लिए जो सैलरी रहेगी फ्रेंड्स, स्टाइपेंड रहेगा इसमें 12,000 से 29,380 रुपये और एबीपीएम और डाक सेवक की जो सैलरी रहेगी वो 10,000 से 24,470 रहेगी। तो फ्रेंड्स, ये यहाँ पे आपका जो स्टाइपेंड और इमोल्यूमेंट्स है ये दिया गया है। नेक्स्ट है यहाँ पे पूरी डिटेल यहाँ पे आप देख सकते हैं। इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एज लिमिट इसमें जो मिनिमम एज है ये 18 वर्ष रहेगी और मैक्सिमम एज 40 वर्ष तक ये एज वाले कैंडिडेट्स इसको फिल कर सकते हैं। और यहाँ पे कैटेगरी वाइज जो एज में रिलैक्सेशन भी दिया गया है, शेड्यूल कास्ट के लिए 5 ईयर और ओबीसी के लिए 3 ईयर, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए नो रिलैक्सेशन है, पीडब्ल्यूडी के लिए 10 साल और पीडब्ल्यूडी प्लस ओबीसी 13 साल, पीडब्ल्यूडी प्लस एससी एसटी के लिए 15 साल का रिलैक्सेशन अपर एज लिमिट में दिया गया है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन फ्रेंड्स इसके लिए है secondary school examination pass certificate of 10th standard having pass in mathematics and English इसके लिए चाहिए। इसमें आपको 10th का सर्टिफिकेट चाहिए जो मैथमेटिक्स और इंग्लिश इसमें कंपलसरी है। नेक्स्ट है applicant should have study the local language. Applicant को लोकल लैंग्वेज का नॉलेज होना चाहिए at least up to secondary standard तक। नेक्स्ट है क्वालिफिकेशंस, जो अदर्स क्वालिफिकेशन है उसमें कंप्यूटर का नॉलेज इसमें इसेंशियल क्वालिफिकेशन में आएगा। Knowledge of cycling, adequate means of livelihood ये यहाँ पे है। रिजर्वेशन का भी यहाँ पे शेड्यूल दिया गया है। और जो उत्तराखंड में वैकेंसी निकली है उनका विवरण भी यहाँ पे दिया गया है, जो है 890 पोस्ट उत्तराखंड में निकली हैं, जिसमें से 837 रिजर्व कैटेगरी के लिए है और 421 पोस्ट ओबीसी के लिए है, 443 पोस्ट एससी के लिए है और एसटी के लिए 104, ईडब्ल्यूएस के लिए एक सौ तिरपन, इस तरह से वैकेंसी आई है। तो सभी के लिए अच्छा मौका है फ्रेंड्स। अभी नेक्स्ट है इसमें communication of selection. The list of applicants shortlisted for engagement will be released by the department on its website and GDS online portal. Applicant are advised to visit the website portal on regular basis for at least latest update. तो फ्रेंड्स, जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट होंगे उनका जो रिजल्ट आएगा वो वेबसाइट पर पब्लिश किया जाएगा और इसमें मेरिट वाइज जो मेरिट बनेगी वो परसेंटेज बेस पे इस पर मेरिट मेरिट बनती है। तो फ्रेंड्स, ये था यहाँ पे gramin dak sewak का नोटिफिकेशन। सभी कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं आप, उत्तराखंड के जो एलिजिबल कैंडिडेट हैं सभी आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। Thanks for watching my video. जो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्द मिलते हैं नई वीडियो में। नमस्कार।